अंडर 20,000 रुपीज की प्राइज में सबसे बैस्ट फोन कौन सा है मैं आपको ये तो नहीं बोलोगा मोडरोला वन फ्यूजन प्लस है लेकिन आज हम इसमें वीडियो में मोडरोला वन फ्यूजन प्लस का डिटेल रिव्यू करने वाले है इसका मतलब ये है कि इस फोन के बारे में आपको जो है सब कुछ बताने वाले है ये फोन परसनली मुझे इसलिए पसंद आया क्योंकि इसमें जो है चीता एप्लिकेशन नहीं है मतलब वो जाडू पोचा नहीं लगाता इस फोन के अंदर अगर आप ये फोन लेने की सोच रहे है या फिर यूज कर रहे है तो क्या ये फोन अच्छा है डिटेल में वीडियो देखिए अगर आपको वीडियो पसंद आतो जरूर से लाइक करना और कमेंट करके बताना कि क्या ये आप जो है अगर आप जो है इस वीडियो को पूरा दिखोगे तो आपके जो है सारे डाउट्स के लिए रो जाएंगे और आपको कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो यार सबसे पहले बात कर लेते हैं इस फोन के design and build quality को लेके हलांकि फोन जो है glass body तो नहीं है लेकिन यहां पर आपको जो है design wise काफी अच्छा फोन जो है देखने को बिल जाता है जहां पर एक corner पे corner पे बड़ा सा camera लगाया गया है उसके नीचे जो है छोटे छोटे जो है मोटो की branding है वो personally जो है मुझे अब भी से नहीं काफी time से पसंद आती है क्योंकि fingerprint sensor पर यह मोटो की branding करते है वहाँ पर look wise जो फोन काफी और भी पैरा लगता है बात करते हैं इसके front design की जो कि आपको 6.5 inch का display मिलता है जो कि है IPS screen के साथ में अब यहाँ पर आप quality देखिए हमने इसके अंदर video play किया है यहाँ पर आप देखिए color ratio की बात करते हैं IPS screen के साथ में आपको काफी अच्छा decent color आपको देखने को मिलता है मतलब ऐसा आपको पता नहीं चलता कि इसके अच्छा super AMOLED display यूज़ किया गया है या फिर जो है IPS display उसका गया है इसको जो IPS display है काफी जो है अच्छे color आपको provide करता है काफी contrast आपको जो है provide करता है जैसा कि आपने यहाँ वीडियो में देखि रहे हैं जो actual color है, natural color है आपको जो है इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं बात करते हैं इसके side में bezels की तो अब यहाँ पे bezels देखिए आपको जो है उपर की side में और नीचे side में आपको हलके हलके थोड़ी जादा bezels मिलते हैं लेकिन जो side की bezels है वो काफी कम मिलते हैं हलांकि जो है moto को थोड़ा बहुत कम करना चीज़ था इस bezels को जो की उपर की side में और नीचे side में दिये हुए है इन bezels को हलके से यह जो है moto कम कर सकता था लेकिन पता नहीं क्यों थोड़ी से बड़ी bezels दी है हलांकि इस side में जो है काफी अच्छे bezels हैं इसी के साथ बात करते हैं इस phone की performance के बारे में जहां पर chipset युज़ का गया है snapdragon 730G अब यह वालो जो performance वाला phone है हम अल्रेडी POCO X2 देख चुके हैं जहां पर हम बहुत सारे comparison भी कर चुके हैं POCO X2 के साथ में बहुत सारे phone का और भी comparison कर चुके हैं काफी अच्छा और काफी decent performance मिलता है हालनकि अगर आप यहां पर game खेलते हो तो game भी आपको एक smooth gaming मिलेगा जहां पर हमने PUBG का experience लिया graphics setting की बात करता है तो HiX यहां पर ultra के साथ में smooth आप प्ले कर सकते हैं Moto One Fusion Plus के साथ में gaming performance में यह phone काफी decent है हालनकि मैंने इसका battery drain test किया है gaming के साथ में मतलब सिर्फ जो है already 6,5-6 गंटे मैंने gameplay किया इस phone का gaming performance है मैंने totally check कर लिया है कि कैसा performance देखने को मिलेगा मुझे एक भी यहां पर कोई भी issue देखने को नहीं मिला heating की बात करते हैं तो almost 44-45 डिगर तो higher temperature जाता है इस phone का जब मैंने almost 5-6 गंटे gameplay किया था और उसकी बाद में मुझे frame drops जो है मतलब जादा frame drop जो है देखने को नहीं मिले हालांकि कुछ-कुछ time में आपको जो है frame drops जो है देखने को मिलते रहते हैं वो net connectivity का भी problem हो सकता है या फिर जो है phone का भी problem हो सकता है कहीं न कहीं मुझे थोड़े बहुत जो है frame drops देखने को मिले बीच बीच में हालांकि आगर आप जो है gamer हो तो ये phone जो है आपके लिए अच्छा है काफी smooth game आपको जो है यहाँ पर देखने को मिलते हैं लेकिन अगर frame drop की बात करते हैं तो कहीं न कहीं आपको थोड़े बहुत frame drops की देखने को मिल जाते हैं अब बात करते हैं इस phone की camera performance के बारे में जैसे कि मैं आपको बदा एक बड़ा सा camera जो है लगाया गया है जो कि यह 64 megapixel का camera जहां पर आपको aperture lens, spoken lens f1.8 मिल जाता है जो कि low light में काफी अच्छी images capture कर लेता है हमने यहां पर जो है कुछ यहां पर outdoor light में या फिर indoor light में जो है कुछ images capture की है जो कि आप यह देखी सकते हैं मतलब performance wise में यहां पर एक अच्छा performance एक detailing आपको जो है देखने को मिल जाती है colors की बात करते हैं तो आप जो है colors देखी रहे हैं कि आपको जो ही अच्छे colors यहां पर देखने को मिलते हैं आपको exposed भी देखने को नहीं मिलेगा मतलब अगर जो है किसी की image capture करते हैं तो आपको जो है overexposed या कोई extra colors भी जो है देखने को नहीं मिलता है मतलब जो actual color है वही आपको जो है main camera में देखने को मिलेगा 64 MP के साथ में हालांकि बात करते हैं wide angle की जो कि है 8 megapixel के साथ में ये वाली images जो है wide angle की capture की गई है performance wise में wide angle भी जो है इक अच्छी सी image capture कर लेता है macro lens के लिए 5 MP का है हालांकि आप यहाँ पे देख रहे हैं digit tech लिखा हुआ है जिसका performance आपको काफी अच्छा मिलता है macro lens के साथ में macro lens 5 MP का जो है अच्छा सा काम कर लेता है हालांकि मुझे लगता है कि आप में से बहुत सारे लोग या in fact मैं भी बात करता हूँ तो macro lens जो है बहुती कम काम आने वाला product है मतलब बहुती कम काम आने वाला camera lens है लेकिन जो है wide angle और main camera और depth को जो cover करने वाला camera होना चाहिए वो काफी अच्छा होना चाहिए macro lens के comparison में बात करते हैं depth को cover करने के लिए जो कि है 2 MP का आप यहां पर images देखी सकते हैं कि कुछ है कुछ इस type की बैक्राउंड वाली images देखने को मिलती है मतलब portrait shot वाली images देखने को मिलती है इसी के साथ front camera की बात करते हैं तो वो है 16 MP का camera जहां पर लगाए गया है motorized pop-up camera जो कि focal lens f2.0 के साथ में काम करता है अब मैं यहां पर साफ साफ आपको बोलाते हूँगा कि front camera performance के लिए यह phone जो है नहीं बनाया गया है क्योंकि आपको जो front camera images है वो इतनी अच्छी नहीं मिल पाती है मतलब इतना अच्छा performance जो है देखने को नहीं मिल पाता है हालांकि आप यहां पर images देखी रहे है मतलब इतनी detailing आपको जो है देखने को नहीं मिलते है quality में आपको थोड़ा बहुत compromise करना पड़ेगा front camera images के साथ में बात करते हैं यहां पर battery performance के बारे में लगाई गही है यहां पर 5000 mAh की battery हमने इसको दो बार test किया है एक बार मतलब हमने test किया है इसको 5000 mAh बैटरी के साथ में सिर्फ gaming प्ले करके जहां पर इस battery का performance almost आपको जो है साड़े 6 गंटे का देखने को मिलता है अगर आप जो है सिर्फ game प्ले करते हैं लेकिन अगर आप जो है यहां पर नॉर्मल यूस करते हैं मतलब कभी game खेल लिया कभी यहां पर वीडियो प्ले कर लिया कभी YouTube देख लिया तो continuous using पर आपको जो है almost 9 से 10 गंटे का performance जो है easily से देखने को मिलता है मतलब है कि अच्छा battery performance है लेकिन यहां पर याद रखना क्योंकि इसको चार्ज करने के लिए यहां पर छार्जर दिया वा है वो है turbo charger जो कि उस charger को यहां पर बैटरी को चार्ज करने के लिए almost जो है डाई गंटे आपको अपने फोन से दूर रहना पड़ेगा मतलब हो को जो है डाई गंटे लेता है ये 5000 mAh बैटरी चार्ज होने के लिए वेरेंट की बात करते हैं 17,500 पर हम आपको 6GB RAM वाला वेरेंट जो है देखने को मिल लाता है जो कि है UFS 2.1 128GB स्थोरेज साथ में तो बस याद ये था एक detailed review जो कि हमने आपको बताया है हमारे experience की बात करते हैं लबग हमने जो है इसको 20 दिन यूज किया गया है तो हमें जो है इसी कोई दिक्कर देखने को नहीं मिली है जो मैंने आपको बताया है यहाँ पर कभी कभी जो है frame drop देखने को मिलते हैं gaming के अंदर और साथ में आपको जो है front camera की images quality है वो जो है इतनी अच्छी नहीं है बेजल्स का आपने बताया है कि आपको जो है motor यहाँ पर थोड़े बहुत और भी जो है कम कर सकता था लेकिन आपको जो है कुछ step का performance देखने को मिलता है तो बस यह था आज के वीडियो में उम्मीद है आपको मारा वीडियो पसंद आएगा तो like को और share करना मत बूलना comment करके बताना कि क्या आप जो है motor 1 fusion plus यूज़ कर रहे हैं तो please आप comment करके जरूर से बता देना सब्सक्राइब नहीं कि आप तक हमारा चलको जरूर सब्सक्राइब करना जिसलिके आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेश पर देखने को मिलते रहेंगे इतना इदाज के वीडियो में देखने के लिए बहुत बहुत दंजवत आपका दिन शुबो मिलते हैं से किसी अगले वीडियो में